नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। पूरे भारतवर्ष को एकता के सूत्र में बांधने के उद्देश्य से वर्तमान सरकार ने एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान की शुरुआत की। और महत्वपूर्ण बात यह है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के लिए जो दिन चुना गया वो ऐसा दिन है जिसे हम भारतीय एकता दिवस के रूप में, राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाते हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती वाले दिन 31 अक्टूबर 2015 को इस कार्यक्रम की शुरुआत हुई। आज हम एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम में बात करेंगे एकता और विविधता की। जी हाँ, हमारा देश, हमारा भारतवर्ष विविध भाषाओं, विविध बोलियों और विविध जातियों का होते हुए भी एक है और श्रेष्ठ है। इस महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने के लिए हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है बरेली कॉलेज बरेली की associate professor doctor Neelam Gupta को। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका स्टूडियो में।
धन्यवाद।
जहाँ तक एकता और विविधता की बात है तो डॉक्टर साहब, हम सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे जो विविधता शब्द है इससे क्या अभिप्राय है, कितनी विविधता वास्तव में है हमारे देश में और किस तरह हम एकता में इसको एक रूपित करते हैं, देख पाते हैं।
निश्चित रूप से हमारे जो देश की सबसे पहले तो मैं तो इस पे बात करूँगी कि जो हमारे कार्यक्रम की शुरुआत की गई, आपने कहा कि राष्ट्रीय एकता दिवस के दिन से शुरुआत की गई इस कार्यक्रम की, एक भारत श्रेष्ठ भारत।
जी जी
यकीनन भारत एक है और हमेशा से रहा है, उसकी एकता की मिसालें दी जाती रही हैं और उसकी श्रेष्ठता की मिसालों के कारण ही उसे हम विश्व गुरु का भी दर्जा देते हैं। और यदि कहा जाए तो हमारी जो एक विविधताएँ हैं, अनोखी है, मतलब भारत को हम विलक्षण विशेषताओं वाला देश मानते हैं।
जी।
यहाँ के जितने भी राज्य हैं, केंद्र शासित प्रदेश हैं, सभी में विभिन्न तरीके के पंथ हैं, मत हैं, संप्रदाय हैं, रीति रिवाज हैं, त्यौहार हैं, तीज त्यौहार, उत्सव सब अलग अलग हैं। यहाँ तक कि खान पान, बोली, पहनावा, वेशभूषा, इन सब में हम विविधताएँ हैं।
जी।
और यदि कहा जाए तो हमारी जो शक्ति है या विविधता जो है वो उसके कारण तो हम शक्तिशाली हैं ही, और उससे ज़्यादा जो बात है कि इतनी डाइवर्सिटी, इतनी विविधता होने के बाद भी हम यूनाइट हैं, एक हैं, ये उससे भी शानदार बात है।
जी। एक है।
तो दोनों यहाँ की विविधता भी शानदार है और एकता भी शानदार है।
जी।
तो विविधताएँ अनगिनत हैं, चाहे वो जातियाँ हों, जनजातियाँ हों, मतलब उनके खान पान, रहन सहन, जो संस्कृतियाँ हैं, जो परंपराएँ हैं, हर राज्य में और राज्यों के अंदर भी जो उनकी जनजातियाँ हैं या जो और भी छोटे छोटे ग्रुप्स हैं, जो बहुल, जिसको हम कहते हैं ना कि बहुभाषीय है, बहुनस्लीय है, बहुसांस्कृतिक है, तो विविधताएँ तो हैं।
जी। जी।
और इन विविधताओं में भी जो एकता की बात कहते हैं हम, तो मुझे एक लगता है कि आ, एकता के जो सूत्र हैं वो कहीं ना कहीं हम सबकी एक जो सामूहिक अनुभूति है उससे आते हैं। और सामूहिक अनुभूति, जैसे हम कहते हैं कि भारत एक सतत सनातन प्रवाह है, हमेशा से इसमें संस्कृतियों का प्रवाह रहा है और हम सबकी एक जो साझा अनुभूति है, सामूहिक अनुभूति है, वो एक भारत और कहना चाहिए कि एक माता एक संस्कृति, मतलब हमने भारत को हमेशा से एक सजीव चित्रण किया है उसका।
जी जी। जी जी।
मुझे अटल बिहारी वाजपेयी जी का एक बहुत सुंदर सा कविता कह लीजिए या कथ्य कह लीजिए, वो याद आता है, जो उन्होंने ये कहा था कि भारत ज़मीन का टुकड़ा नहीं, एक जीता जागता राष्ट्र पुरुष है। हिमालय इसका मस्तक है, गौरी शंकर शिखा है, कश्मीर किरीट है, पंजाब और बंगाल दो विशाल कंधे हैं, पूर्वी और पश्चिमी घाट दो विशाल जंघाएँ हैं, कन्याकुमारी इसके चरण है, सागर इसके पग पखारता है, पावस के काले काले केश इसके कुंतल केश हैं, मतलब चाँद और सूरज इसकी आरती उतारते हैं।
जी। जी
ये वंदन की भूमि है, अभिनंदन की भूमि है, ये तर्पण की भूमि है, अर्पण की भूमि है।
बिल्कुल।
हम जिएँगे तो इसके लिए, इसका कंकर कंकर शंकर है, बिंदु बिंदु गंगा जल है, हम जिएँगे तो इसके लिए, मरेंगे तो इसके लिए।
जी।
तो ये जो सामूहिक अनुभूति है जिसमें हमने सजीव चित्रण किया है, भारत को एक माता की तरह आ, हमने स्थान दिया है। तो भारत को हमने हमेशा अपनी मातृभूमि समझा है और माँ का स्थान हमेशा हृदय का स्थान होता है, संवेदना का स्थान होता है, जो हमेशा जुड़ता है, एक गर्भनाल से लेकर के पूरा जीवन देती है।
जी।
और हम कहते हैं कि माँ जैसे जीवन देती है, एक सुसज्जित करती है हमारे जीवन को अपने प्राकृतिक संसाधनों से, अपने अन्न से, जल से, फल से, फूल से, तमाम तरह की एक एक कोशिका से वो हमें सुसज्जित करती है ताकि हम विकसित हों, पुष्पित हों, पल्लवित हों, खिलें खिलखिलाएं, मतलब अपने समस्त नागरिकों को उसका जीवन आनंदित हो।
बिल्कुल। जी।
तो ये एक जो हमने अपनी मदरलैंड या मातृभूमि को का दर्जा दिया है उसे, ये एक सतत सनातन प्रवाह है और ये प्राचीन काल से चला आ रहा है। राष्ट्र राज्य जैसा जो अवधारणा है वो भले ही कभी की आई हो, लेकिन हमने मातृभूमि के रूप में हमेशा से एक जो एकता का भाव संजोया है कि ये हमारी मातृभूमि है और हम जिएंगे तो इसके लिए। तो ये एक सतत सनातन वो है, हमारी सामूहिक अनुभूति है।
जी जी।
भले ही हम विभिन्न भाषाओं, धर्मों, बोलियों, जातियों में अपने अपने आप को परंपराओं में, अनेक परंपराओं में दिखाते हों, प्रदर्शित करते हों, उसके बाद भी सबकी रगों में एक ही आवाज़ है और वो है भारत, मेरी माता, मेरी मातृभूमि।
जी। बिल्कुल।
तो हम ऋग्वैदिक काल से ही एक मातृभूमि का कॉन्सेप्ट लिए रहे हैं कि ऋग्वैदिक काल से ही भारत एक राष्ट्र रहा है, जिसके आ, मतलब ऐसा राष्ट्र जिसके अभिनंदन में वैदिक ऋचाएँ रची गई।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
अथर्ववेद में ये कहा गया है कि इस राष्ट्र की श्रीवृद्धि हो, मतलब ऋषियों ने बार बार ये प्रार्थनाएं की हैं कि इस राष्ट्र की श्रीवृद्धि हो। तो हम रामायण में भी राष्ट्र थे, महाभारत में भी राष्ट्र थे, पुराणों में भी राष्ट्र रहे हैं, अशोक और चंद्रगुप्त के समय भी राष्ट्र ही थे।
जी।
तो ये इस राष्ट्र की श्रीवृद्धि और इसको हमेशा हमने जो एकता के सूत्र में पिरोया है, ये यहाँ की सांस्कृतिक जो एक भावात्मक एकता है जिसमें हमने इसका एक सजीव चित्रण किया है। तो इस पूरे एकता के सूत्र में जो पिरोने का एक आ, मूल तत्व है वो कहीं ना कहीं इसकी भावात्मक एकता है, हमारी सांस्कृतिक एकता है।
जी।
इन सब के पूछ में चूँकि भूगोल अलग अलग हो सकते हैं लेकिन भाव भिन्न नहीं है, तो ये हमारी एक विविधता में जो एकता का एक अनोखी विलक्षण और कहना चाहिए कि शानदार अद्भुत वो है, पूरे विश्व में कहीं नहीं पाई जाती।
भाव भिन्न नहीं हो सकते, बिल्कुल। जी।
जहाँ जहाँ पर एकताएं हैं वहाँ डाइवर्सिटी नहीं है, लेकिन हमने इन विविधताओं के बावजूद पूरे राष्ट्र को, पूरे श्रेष्ठ भारत को एक बनाने में उपलब्धि हासिल की है।
जी, इसीलिए अनेकता में एकता का एक सशक्त उदाहरण हमारा देश कहा जाता है।
जी।
जो एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम को आरंभ करने के पीछे उद्देश्य था, या ये कहें कि इसकी प्रेरणा की बात अगर हम सोचते हैं, करते हैं, तो हमारे भारत के महान व्यक्ति, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी सरदार वल्लभ भाई पटेल के जीवन से प्रेरित ये बात नज़र आती है। ये जो कार्यक्रम है एक भारत श्रेष्ठ भारत, कहीं ना कहीं उनके जीवन से जुड़ा हुआ सा लगता है। क्या कहेंगे आप इस बात पर?
यकीनन उनके जीवन से जुड़ा हुआ लगता है, क्योंकि जब भी हम स्वतंत्रता संग्राम को एक थोड़ा सा पृष्ठभूमि में जाते हैं, उसके हम थोड़ा सा पीछे मुड़कर देखते हैं, तो राष्ट्रीय आंदोलन के साथ साथ जब भारत के विभाजन की कहीं ना कहीं से एक ये तय हो गया था कि भारत का विभाजन अब अवश्य होगा, तो उन भारतीय रियासतों को एकीकरण का जो श्रेय जाता है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को ही जाता है और उन्हीं की याद में हम राष्ट्रीय एकीकरण दिवस मनाते हैं।
जी।
और मुझे लगता है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का मतलब भारत का जो मानचित्र है वो पटेल जी का कर्जदार है इस समय।
जी।
तो उन्होंने भारत की एकता को अक्षुण्ण रखने के जो प्रयास किए वो हमेशा अविस्मरणीय रहेंगे और इसलिए पटेल जी को आ, ये योगदान है उनका। और मैंने जैसे कहा कि भारत का मानचित्र उनकी देन है, तो उनका योगदान है और इस दिन से इसकी शुरुआत करना एक उनके लिए एक सच्ची श्रद्धांजलि है, एक विनम्र श्रद्धांजलि है।
जी।
मैं ये कहना चाहूँगी कि जो भारत की एकता के सूत्र हैं, हमेशा से मुझे लगता है कि हमें थोड़ा सा अपनी संस्कृति के उन पहलुओं को देखना ज़रूरी है और जिसमें हमने जिसने हमें पूरे एकता के सूत्र में पिरोया है।
जी।
और मैं ऐतिहासिक संदर्भ में बात करूं तो मैं जैसे जैसे बड़ी हुई मैंने कुछ कुछ ऐसे नायकों के बारे में सुना, चाहे वो पौराणिक हो, राजनैतिक हो, धार्मिक हो, तो मुझे लगता है उन सबकी भूमिका रही है भारत को एक सूत्र में पिरोने की और समय समय पर ऐसे नायक होते रहे हैं।
जी।
मैं बहुत मैं थोड़ा सा पौराणिक संदर्भ का उदाहरण देती हूँ।
बिल्कुल।
जैसे हम लोग राम की बात करते हैं, राम भारत के जन जन में है, मन मानस में है, आदर्श पुरुष है, वो चाहे पूरब हो, पश्चिम हो, उत्तर हो, दक्षिण हो।
जी। आदर्श पुरुष हैं हमारे देश के। जी। जी।
और राम के बारे में ये कहा जाता है कि राम ने भारत की रीत नीति, प्रवृत्ति और प्रकृति को उन प्रांतों की यात्राएं करके देखा। अपने वनवास के समय में ये कहा जाता है कि उन्होंने सत्रह से ज़्यादा प्रांतों की यात्रा की और उस यात्रा के दौरान उन्होंने रामचरित में जो एक समानता का भाव है, एक भय भेद और इन दूरियों को मिटाने का भाव है, एक पूरी एक जिसको हम कहते हैं ना सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय, जो हमने अपनी संविधान की प्रस्तावना में लिख रखा है कि संविधान संविधान जो है सभी को राजनैतिक आर्थिक सामाजिक न्याय बढ़ाने वाली बंधुता, और तो वो उस बंधुता का उन्होंने उदाहरण पेश किया और भारत का जो भ्रमण किया उन्होंने, उसमें हर प्रसंग में उन्होंने शुभ अशुभ, न्याय अन्याय, इनकी इनकी एक उदाहरण प्रस्तुत करते हुए उन प्रांतों की यात्रा की और उस पूरे राष्ट्र को एकता के सूत्र में बांधने का काम किया।
जी।
तो जो जनमानस है वो आज भी राममय है, वो राम को, और उन्होंने इतना एक समाजवादी ढंग से समान समानता के स्तर पर, चाहे वो शबरी के का उदाहरण हो, चाहे वो निषाद राज का उदाहरण हो, उन्होंने एक सामाजिक जो समानता का सूत्र पेश किया है वो आज भी मिसाल है, उदाहरणीय है सबके लिए।
जी।
तो मुझे लगता है हम लोग जैसे कहते हैं कि सबके राम सब में राम, तो इतना ज़्यादा हमने आत्मसात कर लिया है कि हम अपने अंदर भी राम को कहीं ना कहीं से ये चाहते हैं कि एक राममय व्यक्तित्व हो।
जी। जी जी।
उन लोकतांत्रिक मूल्यों को जिन्हें हम आज संविधान में प्रस्तुत करते हैं वो कहीं ना कहीं हमने राम से लिए हैं। तो राम राजतंत्र के प्रतीक होते हुए भी हम लोक इतने लोकतांत्रिक वैल्यूज़ थे उनमें, लोकतांत्रिक मूल्यों का उन्होंने निरूपण किया कि हम आज भी राम राज्य की बात करते हैं, जब लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को अपनाने के बाद भी संविधान में हमने उन आदर्शों को अपनाया है जो कहीं ना कहीं उन्होंने स्थापित किए।
जी। जी।
और ये भारतीय पूरे जनमानस में, पूरा भारत इससे जुड़ा है, पूरा भारत दशहरे को, दिवालियों को, इन तीज त्योहारों में उनको एक प्रतीक के रूप में स्थापित करता है।
जी।
और मैं दूसरा उदाहरण, मैं अपने इन, इन दोनों उदाहरणों के माध्यम से भारतीय एकता के कुछ बिंदुओं को रखना चाहती हूँ।
जी जी।
एक उदाहरण मैं देना चाहती हूँ आदि शंकराचार्य जी का।
जी।
आदि शंकराचार्य जी ने बहुत कम उम्र में पूरे भारतवर्ष की पैदल यात्रा करके भ्रमण किया और उन्होंने भी भारत की उन तमाम तरह की प्रवृत्तियों को, प्रकृतियों को, रीतियों, नीतियों को और लोगों का जो एक मर्म है उसको समझा और उस मर्म को समझ के उन्होंने एक अपना अद्वैत दर्शन दिया। और मुझे लगता है कि भारत की बहुत बड़ी then थी और अद्वैत दर्शन पूरे विश्व का एक अनोखा दर्शन है, मतलब एक आ, कहना चाहिए अद्भुत है और शायद ही विश्व में कहीं ऐसा दर्शन हो जिसमें जीव को, जगत को, परमात्मा को, परम ब्रह्म को, उन सबको एक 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 ऐसा ऐक्य स्थापित किया है कि कहीं द्वंद्व है ही नहीं।
जी। जी। जी।
तो जब इतनी एकता की, वैसे तो ये विश्व दर्शन कह सकते हैं, लेकिन भारतीय संदर्भ में उन्होंने आ, पूरे भारत के जनमानस में जितना भेद था उन सबको दूर करके, जितना द्वंद्व है, जितना द्वेष है, जितना एक द्वैत की भावना है, उन सबको अलग करके एक ऐक्य स्थापित किया। तो उन्होंने इतनी समन्वयकारी, सुनियोजित और सुसंगत एक वैचारिक समृद्धि दी भारत को, जिसमें आज भी चाहे वो दक्षिण का आदमी हो, वो जाता है उत्तराखंड में केदारनाथ के दर्शन करने, तो उत्तर का दक्षिण का आदमी उत्तर जा रहा है, चाहे वो पूरब का जगन्नाथपुरी के दर्शन करना हो, चाहे वो द्वारिकाधीश के दर्शन करना हो, ये कहीं ना कहीं एक संस्कृति के वो मर्म है कि एक एकता के सूत्र में पिरोए हैं अपने आप को।
जी। पूरे राष्ट्र को एकता के सूत्र जी, बिल्कुल।
एक अलौकिक और असाधारण सी बात है कि ये, और ये प्रसंग ऐसे नहीं है, इन प्रसंगों के माध्यम से उन्होंने पूरे विश्व को एक दिया। मैं अपनी कुछ सांस्कृतिक विरासत को जानना चाह मतलब बताना चाहूँगी यहाँ पर।
जी।
जैसे कुंभ है, जो कि आदि शंकराचार्य ने कुंभ की बात कही कि इतने सालों में, बारह सालों में कुंभ है, और कुंभ में हम विभिन्न धर्मों भाषाओं के लोग जो कर जा कर के, और एक उद्देश्य क्या है, एक पवित्र सी डुबकी, लेकिन उसमें हर व्यक्ति अपनी ही गति में चला जा रहा है एक गंतव्य की तरफ, और वो गंतव्य बहुत आध्यात्मिक है।
जी।
तो मुझे लगता है कि इस भारत की जो आध्यात्मिक चेतना है वो यहाँ की एकता का एक बहुत बड़ा सूत्र है, जिसमें हमने भारत को मातृभूमि का दर्जा दिया।
निश्चित है।
इस सांस्कृतिक और आध्यात्मिक चेतना के कारण ही हम एक सूत्र में बंधे हुए हैं, जिसको समय समय पर अनेक नायकों ने, चाहे वो बुद्ध हों, कबीर हों, रहीम हों, रैदास हों, विवेकानंद जी हों, स्वामी विवेकानंद जी ने पूरे विश्व में भारत को स्थापित किया। स्वामी विवेकानंद जी ने ऐसी कोई नई बात नहीं कही थी, उन्होंने जब शुरुआत की तो यही कही कि मेरे प्यारे भाइयों एवं बहनों।
जी।
तो ये ब्रदरहुड का, जो ब्रदरहुड का की अवधारणा है वो विश्व को इतनी अलग लगी, और हमारे यहाँ ये सदियों से मौजूद रही है।
जी।
हमने वसुधैव कुटुंबकम की बात की, ये ब्रदरहुड की बात है। हम संविधान में ये बात करते हैं कि हम व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखने वाली बंधुता को बढ़ाने की बात करेंगे।
जी।
ये ब्रदरहुड हमारे अथर्ववेद में भी है। ये ब्रदरहुड हम जिसमें बात करते हैं कि आ, सहना भवतु सहना भुनक्तु, हम साथ साथ भोजन करें, साथ साथ चलें।
जी।
ऋग्वेद की ऋचाओं में भी है कि हम शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की बात करते हैं कि हम विरोधी होते हुए भी साथ साथ चलें। तो भारतीय जो आध्यात्मिक चेतना है वो अनेक रचनात्मक विचारधाराओं के को भी साथ लेकर के सह अस्तित्व में चलने की बात करती है। तो ये संस्कृतियाँ तो हमारी अपनी ही हैं, तो हम शुरू से एक राष्ट्र रहे हैं, भले ही इसको कितने भी अखंड खंडित करने की कोशिशें हुई, लेकिन ये जो एकता के सूत्र हैं, चाहे वो हम मातृभूमि के रूप में उसे माने, चाहे हम संस्कृति के रूप में उसे मानते हैं, तो जो हमारी आध्यात्मिक चेतना है इसने हमें हमेशा से एक रखा है।
जी। जी।
और इसमें जो समय समय पर हुए हैं, जो हमारे नायक हुए हैं, जो संत हुए हैं, दृष्टा हुए हैं, महापुरुष हुए हैं, इन्होंने एक दिशा दी, और इस दिशा को उन्होंने सिर्फ अपने समाज और अपने राष्ट्र के लिए ही नहीं दी, पूरे विश्व के लिए दी।
जी।
मुझे लगता है कि विश्व शांति का जो संदेश है, या प्रेम का, सौहार्द का, सत्य का, अहिंसा का, ये हमने विश्व को दिया।
जी।
ये विश्व के लिए हमारी एक देन है, और यही चीज़ें हैं, यही सीखे हैं। और जो भारत को विश्वगुरु और एक श्रेष्ठ भारत बनाने की तरफ, तो हम भौगोलिक रूप से भी श्रेष्ठ हैं, हमारे पास भौगोलिक विविधता है, हम सिर्फ उसी में श्रेष्ठ नहीं है कि कहीं पठार है, कहीं घाटियाँ हैं, कहीं मरुस्थल है, रेगिस्तान है, कहीं वर्षा है, कहीं अलग अलग तरह की परंपराएं हैं, रीति रिवाज है।
जो भारत को विश्वगुरु बनाने की ओर अग्रसर कर रही हैं। जी, जी, बिल्कुल।
हम सिर्फ सिर्फ इसी में संपन्न नहीं है, इसी में श्रेष्ठ नहीं है, बल्कि हमारी जो आध्यात्मिक चेतना है, जो हमारी एक जिसमें हम चेतना के द्वारा सुवासित होते हैं, नियंत्रित होते हैं।
जी।
और इसको हमने अपने संविधान में भी जहाँ से शुरुआत की कि हम भारत के लोग, तो जो हम की भावना है, हम भारत के लोग, हम ये नहीं कहते कि हम विभिन्न राज्यों के लोग हैं, हम बंगाल के हैं, हम बिहार के हैं, हम Uttar Pradesh के हैं, हम भारत के लोग हैं।
भारत के लोग, बिल्कुल।
तो जो हम की भावना है, जो मैं से हट कर के हम, मतलब व्यक्तिवाद से हटकर हम समष्टिवाद की ओर जाते हैं और उस समष्टिवाद की ओर जहाँ पर समरसता है, सौहार्द है, सामंजस्य है, सहिष्णुता है और जहाँ पर हम एक होकर के राज्य को श्रेष्ठ बनाने की, राष्ट्र को अपने श्रेष्ठ बनाने की बात करते हैं।
जी जी। भारत एक नहीं है बल्कि अनेकता में एकता की अनूठी मिसाल है हमारा यह देश। और जहाँ तक हमारे देश में जो आवाम है, जो लोग हैं, उनकी बात है तो छः हज़ार के आसपास जातियाँ हैं यहाँ पर और इन जातियों के अपने अपने समुदाय हैं। यहाँ पर कितने लोग हैं, कितनी सभ्यताएँ हैं, कितनी संस्कृतियाँ हैं। एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत एक राज्य की सभ्यता, संस्कृति, परंपराएँ दूसरे राज्य को बताने, समझाने और एक दूसरे के साथ मिक्सअप होने के लिए, उन्हें एक दूसरे के साथ जोड़ने के लिए जो अनूठे प्रयास किए जा रहे हैं, उसकी एक बहुत ही अनूठी मिसाल हम कह सकते हैं। जहाँ तक Uttar Pradesh का सवाल है तो हमारे Uttar Pradesh की अपनी परंपराएँ हैं, अपने लोक नृत्य हैं, लोक कलाएँ हैं। Uttar Pradesh के साथ जिन राज्यों को जोड़ा गया है उनकी अपनी लोक कलाएँ हैं, लोक गाथाएँ हैं, वहाँ के खान पान की जो तरीके हैं, इन सबको किस तरह जोड़ पा रहे हैं? क्या हम वाकई में सही दिशा में जा रहे हैं? जो मेघालय और अरुणाचल को Uttar Pradesh के साथ अपनी जो सभ्यता संस्कृति है उसके एक्सचेंज की बात कही जा रही है, क्या महसूस करती हैं आप?
आ, बहुत अच्छा महसूस तो बहुत अच्छा ही होगा और हो भी रहा है।
जी।
इस कार्यक्रम की जो शुरुआत की गई उसका उद्देश्य भी यही था। हालांकि मैं यहाँ से अपनी बात ये कहूँगी कि जब हम अपना राष्ट्रगान गाते हैं तो जो उसमें कहते हैं कि जनगण मन अधिनायक, तो यहाँ का जो अधिनायक है वो जनगण मन ही है यहाँ का। और जो भौगोलिक एक विभिन्नता है या क्षेत्रीय विभिन्नता है, जिससे कारण हम एक दूसरे के राज्य को जोड़ने की बात कर रहे हैं कि एक जगह की जो परंपराएं हैं, संस्कृतियां हैं, वो दूसरे राज्य को भी पता चले और आपस में एक हम सहयोगी संघवाद की मिसाल पेश करें कि सारे राष्ट्रों, सारे राज्यों के बीच में आपस में सांस्कृतिक जो एक समरसता स्थापित हो, आदान प्रदान हो सांस्कृतिक रूप से, चाहे वहाँ की लोक कलाएँ हों, नृत्य हो, आर्किटेक्चर हो, शिल्पकला हो, मूर्तिकला हो, आदिवासियों के बीच की जो परंपराएं हैं, इन सब में आपस में एक दूसरे को जाने और उनके बीच में कला, व्यापार, पर्यटन, इन सब चीज़ों को बढ़ावा मिले। तो ये एक बहुत अच्छा सुखद अनुभूति का विषय है। और क्षेत्रीय जो विभिन्नता की बात है कि हम उनको महसूस ही ना होने दें, क्योंकि जब हम ये कहते हैं कि पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा, द्राविड़, उत्कल, बंग, तो भारत भाग्य विधाता के रूप में तभी स्थापित होगा जब हम इन सारे राज्यों के बीच में सहयोगी संघवाद को स्थापित करेंगे।
जी।
और इसी उद्देश्य को लेकर के ये जो कार्यक्रम शुरू किया गया है यकीनन एक सुखद अनुभूति वाला है। और इससे आ, हमारी एकता तो वैसे भी विद्यमान है, लेकिन आपस में जो इन परंपराओं संस्कृतियों के बीच में और तमाम तरह की ऐसी बातें होती हैं जो नहीं पता होती हैं। मैं Uttar Pradesh में रहती हूँ, मुझे अरुणाचल के बहुत सारे नृत्यों के बारे में और वहाँ की जनजातियों के बारे में नहीं पता, लेकिन अब इस कार्यक्रम के द्वारा हम बहुत सारी ऐसी बातों को जान रहे हैं और उनके बारे में जानने की कोशिश भी करते हैं। मेघालय का बम्बू नृत्य है, अरुणाचल जिसको ये कहा जाता है कि वहाँ पर सूरज सबसे पहले आता है, वहाँ के वहाँ की खूबसूरती के बारे में अब आ, लोगों का रुझान बढ़ रहा है, आकर्षण बढ़ रहा है।
जी।
तो ये एक बहुत अच्छी बात है। Uttar Pradesh की जो तमाम तरह की संस्कृतियाँ थी जिन्हें हम आ, बहुत सारे तीज त्योहारों में देखते हैं, मैंने देखा चाहे यहाँ की जो थारू जनजाति है उनकी तमाम संस्कृतियाँ हैं, ये यहाँ पर और तरह की जो लोक कलाएँ हैं, लोक नृत्य हैं, होली के बाद अनेक होरिया जैसे जो नृत्य होते हैं, इन सब के बारे में हम लोगों का एक आकर्षण बढ़ा है और हम सब भी इसके बारे में जानने लगे हैं।
जी। जी जी।
तो ये सब परंपराएं तो वाकई में सभी जानते हैं, बच्चे जब जानते हैं। हम छठ पूजा अभी Uttar Pradesh में बहुत ज़्यादा नहीं होती थी, लेकिन अभी धूमधाम से मनाई गई। तो ये कहीं ना कहीं आपस के एक समरसता और भाईचारे या उस बंधुता को बढ़ाने के प्रयास का ही नतीजा है। ये जो सांस्कृतिक रूप से हम एक दूसरे से जुड़ रहे हैं, आपस में गुथ रहे हैं, ये एक बहुत ही सुखद अनुभूति का विषय है।
जी।
और मुझे लगता है इस कार्यक्रम की ये उपलब्धि है कि जहां आज हम अनेक राज्यों के बीच में आपस में कहीं ना कहीं आक्रामकता बढ़ रही है, सहयोग की बजाय आक्रामकता बढ़ रही है, चाहे उसे उसका राजनीतिकरण कह लें या जिस भी तरह से कह लें, अनेक तरह की समस्याएं हैं।
जी।
मैंने इस कोरोना काल में जब प्रवासी श्रमिकों की जो समस्याएं थी उनको देखा, तो उसमें तमाम तरह के राज्यों को वो चीज़ भुगतनी पड़ी और वो चीज़ें कहीं ना कहीं श्रमिकों के रूप में दिखाई पड़ी। तो वो सारी चीज़ों का एक जो निदान है कि आपस में जब हम आदान प्रदान या कल्चरली जब स्ट्रांग होंगे, वो सेंस ऑफ फिलॉसफी हमारे अंदर आएगा कि हम सब एक हैं और आपस का आदान प्रदान हमारे लिए ज़रूरी है, उससे हमारी सामाजिकता बढ़ेगी। क्योंकि जितने लोक नृत्य हैं सब में सामाजिकता का भाव है, चाहे अरुणाचल के लोक लोक नृत्य देखिए, चाहे मेघालय के देखिए, चाहे Uttar Pradesh के दीजिए, सब कोरस के उसको करते हैं और कोरस सामाजिकता का वो है कि हम सब एक हैं।
जी। जी।
जब हम कहते हैं कि हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं, रंग रूप वेशभूषा चाहे अनेक हैं, तो ये एक सामाजिकता का भाव, एक साझा अनुभूति आती है, साझीकरण की एक समूह की समष्टि की जो एक भावना है, इसको लेकर के चलाए जाने वाला ये एक बहुत ही आ, आ, कहना चाहिए कि एक अद्भुत इस परिणाम देने वाला कार्यक्रम है।
जी जी।
और मुझे लगता है कि हमारी श्रेष्ठता को जो इंगित करेगा और ये हम जानते हैं कि हम श्रेष्ठ तभी हैं जब हम एक हैं। तो हमें यूनाइट होकर के इस भारत की श्रेष्ठता को और दिनों दिन निरंतर नए आयामों को गढ़ना है।
जी।
इस कार्यक्रम की शुरुआत के लिए ये एक सराहनीय कदम है, मैं ये कहना चाहूँगी।
जी। और यही आवश्यकता है हम सबकी, हमारे देश की।
जी। जी।
और अगर हम इस विविधता को एकता में समेटकर, एकता को विविधता में बांटकर देखते हैं तो निश्चित ही हम विश्व गुरु बनने से ज़्यादा दूर नहीं हैं और यही हमारे लिए वन इंडिया सुप्रीम इंडिया बनाएगा। डॉक्टर नीलम गुप्ता, आप हमारे स्टूडियो में आई और आपने बहुत ही तथ्यपरक चर्चा में भाग लिया, विषयों की जानकारी दी, हमारे दर्शकों को ये बताने का प्रयास किया कि हम किस तरह से वन इंडिया सुप्रीम इंडिया की ओर जा रहे हैं। आपका स्टूडियो में आने के लिए, जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।